कोलगवां थाना क्षेत्र के सकरिया गाँव में 22 वर्षीय बंटू उर्फ महेश पिता मूलचंद चौधरी की लाश उसी के घर के कमरे में फांसी के फंदे पर लटकती हुई मिलने से सनसनी फैल गई। मगर उसकी माँ राम दुलारी उर्फ सुनैना समेत परिजनों ने आत्महत्या की बात को सिरे से नकारते हुए महेश की हत्या किए जाने का दावा कर गाँव के ही कुछ लोगों का हाथ होने का आरोप लगा दिया। इसके साथ उन लोगों पर हत्या का अपराध दर्ज कर गिरफ्तारी के बाद लाश उतारने की बात कही। सुबह चार बजे परिजनों के द्वारा फंदे पर युवक की लाश झूलते देखी गई, मगर उनके विरोध के चलते तेरह घंटे बाद शाम पाँच बजे लाश उतारी गई। मौके पर पहुँचे सीएसपी महेंद्र सिंह चौहान के साथ कोलगवां टीआई डीपी सिंह चौहान और बाबूपुर चौकी प्रभारी डीएस बघेल को मृतक के परिजनों को समझाने में खासी मशक्कत करनी पड़ी। युवक के परिजनों की संतुष्टि के लिए पुलिस ने उनके बताए गए संदेहियों को भी हिरासत में ले लिया था, तब जाकर आगे की कार्रवाई संभव हो पाई।